वेलकम टू मुसाफिर समर हमरे पिता जी अक्सर चौपाई बोलते थे थे थोटफूल है बहुत ज्यादा सारगर्वीत उसका अर्थ है रणहद राम रजाहद रावन रण में रण मनें वार में रणहद राम राम से बड़ा कोई वारियर नहीं हुआ इंडियन मैथालोजी के हिसाब से है यह हम लोग का एपिक है रामचरिस मायन सब्सक्री या रमायन है कहिए या बालमिकी रमायन है या गोसाइजी तुनसी दास का है तर रणहद राम राजाहद रावन राजा रावन से बड़ा अपना प्रजा के लिए बहुत सोने की लंका पूरी बनाया था ब्राह्मन था और बहुत प्रतापी था शीव का बहुत बड़ा भक था कुछ दिन और रह जाएंगे तो बना देंगे सीढ़ी यहां लगाते हैंगे सीढ़ी यहां से लंका से स्वर्ग में सीधे डारेक्ट तो यह रणहद राम रजाहद रावन अब बलहद भीम भीम से बल में ज्यादा कोई नहीं हुआ सबसे जादा मजबूत कहे गया है अलाकि भीम का भी घमन हरुमान जी तोड़े थे हरुम तो उपचान नहीं रहता है हनुमान जी को बंदर जरसा ना पूछ हटाओ तो कहीं कि भाई है तुमको ताकत हई है भीम हई हो तो हटा लो पुछे रहे का हालत मंचर हो गए तब पता चला कि भगवान सरूप थे कहा जाता है कि हरुमान जी जो है वही पहुंचाते हैं राम जी के पास तो इसलिए हरुमान जी के बहुत इजत है तो वही तरणहद राम रजाहद रावन अब बॉलहद भीम अब बरका हद सावन सावन में अभी पहले का वीडियो में हमने कहा है हुए सावन के बारे में त सावन में जितने बारिस होगी उतना कभी भी बारिस नहीं होते सावन का यहाँ देवगर में अब तो जारखण में चला गया पहले बिहारी का अंस था श्रामडी मेला लगता है अब आपे भोलनात को कामरिया लोग बहुत दूर से करीव एक सचार पांच के दूस किलो मीटर स साहिव गंज के पास से हैं पानी उठाते हैं उसके बाद यह बिहार में पढ़ता है गंगा जी वहां से पानी लेकर कवरिया अगनम डाक बंब है पैदल भी आता है लोग कावर लेकर बहुत में कस्ट से अब भजन गीत गाते हुए उसावन में मैं बारिस होते जा रही है अब यह पैदल पाहड़ी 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 ओपर वाला देता सब नहीं है लेकिन झो ठान लेता है वह बाबा के दरवाज में पहुंच जाता है तो यहीं कहानी है तो सोचे आप लोग से थोड़ा शेर करूं अच्छा लगा आप लोग से बात कर दन्यवाद थैंक झाल झाल